जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। Daily Read Book में आप सभी का स्वागत है। आप सभी कैसे हैं और आपकी स्टडी कैसी चल रही है? मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी तरह से चल रही होगी। आज हम लोग इस वीडियो में मॉडर्न इंडिया का एक टॉपिक है ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल, इससे संबंधित जो भी प्रश्न बनते हैं आज इस वीडियो में देखेंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। मॉडर्न इंडिया का जनरली सभी टॉपिक इम्पोर्टेंट ही होते हैं जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। यह छोटा सा टॉपिक है, मात्र एक पेज में समाप्त होगा। तो देखिए, तो पहला प्रश्न है, वर्ष 1890 में गठित भारत का प्रथम मजदूर संगठन बॉम्बे मिल हैंड्स की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका आंसर, आंसर होगा N M Lokhande. N M Lokhande के द्वारा 1890 में गठित भारत का प्रथम मजदूर संगठन बॉम्बे मिल हैंड्स की स्थापना किया गया था। वर्ष 1918 में अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो महात्मा गांधी। वर्ष 1918 में अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। गांधी जी ने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन से ट्रस्टीशिप का सिद्धांत प्रतिपादित किया। इसके अनुसार पूंजीपति मजदूरों के हितों की रक्षा करने वाला ट्रस्टी होता है, न कि मालिक होता है। अगला प्रश्न है, all India trade union congress की स्थापना कब हुई थी? ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना 1920 ईस्वी में किया गया था। All India trade union congress के संस्थापक कौन थे? All India trade all India trade union congress के संस्थापक थे N M Joshi. N M Joshi के द्वारा all India trade union congress की स्थापना किया गया था। Lala Lajpat Rai all India trade union congress के प्रथम अध्यक्ष थे। All India trade union congress के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय। वर्ष अठारह वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न all India trade union congress की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो इसका आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न all India trade union congress की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? जवाहरलाल नेहरू। मई उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित Indian national trade union congress, Indian national trade union congress की प्रथम अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? वल्लभ भाई पटेल।
रूस में कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की स्थापना किस वर्ष की गई? मार्च उन्नीस सौ उनचास में। रूस में कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की स्थापना किस वर्ष की गई? मार्च उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में किया गया था। प्रमुख कारखाना अधिनियम, एक तरफ है कारखाना अधिनियम और उसके किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में वह लाया गया था वो देखते हैं। कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी आया था लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में। कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे दस साल बाद लॉर्ड लैंसडाउन के शासनकाल में आया और कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ ग्यारह लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के काल में काल में। कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ बाईस लॉर्ड रीडिंग, कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस लॉर्ड वेलिंगटन, कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ चौवालीस लॉर्ड वेवेल। अगला प्रश्न है, सन 1927 में भारत में सर्वप्रथम एक मई को मजदूर दिवस मनाया गया, जो भारत में मजदूरों की बढ़ती हुई राजनीतिक चेतना का सूचक था। सन 1927 में भारत में सर्वप्रथम एक मई को मजदूर दिवस मनाया गया, जो भारत में मजदूरी मजदूरों की बढ़ती हुई राजनीतिक चेतना का सूचक था। तो मजदूर दिवस मनाने का शुरुआत कब से हुआ था? तो उन्नीस सौ सत्ताईस से। कब मनाया जाता है मजदूर दिवस? एक मई को मनाया जाता है। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? मानवेंद्र नाथ राय। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय थे मानवेंद्र नाथ राय। <coughs> सॉरी। अगला प्रश्न है, N M N Roy M N Roy के सहयोग से ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? सत्रह अक्टूबर 1920। N M Roy M N Roy के सहयोग से ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? सत्रह अक्टूबर 1920 ईस्वी में की गई थी। पहली साम्यवादी कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ किया गया? कानपुर में किया गया। पहली साम्यवादी कॉन्फ्रेंस का आयोजन कानपुर में किया गया 26 दिसंबर 1925 को। कानपुर षड्यंत्र मुकदमा वर्ष 1924 में ब्रिटिश सरकार द्वारा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध चलाया गया था? साम्यवादी आंदोलन। कानपुर षड्यंत्र मुकदमा वर्ष 1924 में ब्रिटिश सरकार द्वारा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध चलाया गया? साम्यवादी आंदोलन। वर्ष 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई?
एम एन राय। वर्ष 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना एम एन राय के द्वारा किया गया था। रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी 1940 एम एन राय। क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना वर्ष 1934 में किसके द्वारा की गई? सोमेंद्र नाथ टैगोर। क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में किसके द्वारा की गई? सत्येंद्र नाथ टैगोर के द्वारा। अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में भारतीय बोल्शेविक पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो एन दत्त मजूमदार। वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में भारतीय बोल्शेविक पार्टी की स्थापना एन दत्त मजूमदार के द्वारा की गई थी। अब है ब्रिटिश भारत में गठित महत्वपूर्ण आयोग। एक तरफ है आयोग, उसके बाद गवर्नर जनरल और उसका संबंध किससे था? तो पहला है फ्रेजर आयोग। फ्रेजर आयोग की स्थापना 1902 ईस्वी में हुआ था और लॉर्ड कर्जन उस समय गवर्नर जनरल थे और इसका संबंध था पुलिस सुधार से। फ्रेजर आयोग 1902, लॉर्ड कर्जन पुलिस सुधार। हंटर आयोग 1919 में लाया गया लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में और इसका संबंध था पंजाब अशांति से। हंटर आयोग। बटलर आयोग, बटलर आयोग 1927 ईस्वी में आया था लॉर्ड इरविन के शासनकाल में और इसका संबंध था भारतीय रियासतों के साथ संबंध। लिनलिथगो आयोग, लिनलिथगो आयोग 1928 ईस्वी में आया था। इस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन थे और इसका संबंध था भूमि सुधार से। मैक्सवेल ब्लूमफील्ड आयोग 1928 में लॉर्ड इरविन बारदोली में लगान वृद्धि की जांच के लिए मैक्सवेल ब्लूमफील्ड आयोग। व्हिटले आयोग उन्नीस सौ उनतीस लॉर्ड इरविन श्रम से संबंधित था। सप्रू आयोग का की स्थापना या 1935 ईस्वी में हुई थी और लॉर्ड विलिंगटन इसके समय में गवर्नर जनरल थे और ये बेरोजगारी से संबंधित था। क्लाइड आयोग 1940 लिनलिथगो तेभागा आंदोलन से संबंधित था। अब है अंतिम प्रश्न, भारत में भारत में औद्योगिक कार्यशालाओं व बगीचों में श्रम की स्थिति में सुधार हेतु व्हिटले आयोग का गठन किया गया था। तो इस वीडियो में इतना ही। अब फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। आप लोग पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, समझते रहिए, सीखते रहिए और बीच-बीच में एमसीक्यू लगाते रहिए ताकि आपको आपका जो ये तैयारी का स्तर है वो पता चल सके आप कितना तैयार किए हैं पिछला टॉपिक, और बीच-बीच में रिवीजन भी करते रहिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, वीडियो अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कीजिए और साथ में कारण ज़रूर बताइए कि क्यों नहीं अच्छा लगा।
और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर सब्सक्राइब कर लिए हैं तो एक बार शेयर भी कर दीजिए और इस परिवार को अधिक से अधिक लोगों तक फैलाइए ताकि सभी स्टूडेंट को लाभ मिल सके। धन्यवाद, नमस्कार।